फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे चार तरह के लड्डू और इस लड्डू को हम बिल्कुल आसान तरीके से बना रहे हैं। सबसे पहले हम बना रहे हैं नारियल के लड्डू। इसके लिए हमने एक पैन लिया है, इसमें दो बड़े चम्मच घी डाला है और घी जब गर्म हो जाए तो इसमें डेढ़ कप हमने कोकोनट पाउडर डाल के इसको लो फ्लेम पे हम इसे पकाएँगे और इसको हम लो फ्लेम पे ही ऐसे चलाते हुए हमें पकाना है इसको गोल्डन होने तक। जब हो जाए तो इसमें एक कप दूध हमने, हम डाल देंगे इसमें एक कप दूध हमने डाला है और दूध डालने के बाद फिर इसको तीन चार मिनट तक ऐसे चलाते हुए पकाएँगे और तीन चार मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप चीनी और चीनी डालने के बाद हम अपने फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है। तीन चार मिनट तक हम पकाएँगे इसको मीडियम फ्लेम पे ऐसे चलाते हुए और तीन चार मिनट के बाद इसमें हमने one by fourth cup milk powder डाला है और मिल्क पाउडर डाल के फिर हम इसे कढ़ाई छोड़ने तक इसको पका लेंगे। जब ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा तो फिर अपना गैस ऑफ़ कर देंगे और इसको किसी बाउल या प्लेट में हम निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए और इसको 10 से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे ठंडा होने के लिए। नॉर्मल टेम्परेचर पे जब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इसको सर्कल शेप में, लड्डू के शेप में बना के और जो हमने कोकोनट पाउडर रखा है उसमें इसको कोटिंग कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने सर्कल शेप दे दिया है लड्डू के शेप में और इसको कोकोनट पाउडर से कोटिंग कर लिया है। देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, काफ़ी टेस्टी तैयार हुआ है हमारा नारियल का लड्डू। अब हम बनाएँगे सूजी के लड्डू। इसके लिए हमने एक पैन लिया है और इसमें दो बड़े चम्मच घी डाल दिया है और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल के इसको हमने फ्राई करके अलग रख लिया है। अब उसी पैन में हमने डेढ़ कप सूजी डाला है। सूजी का हम लो फ्लेम पे गोल्डन होने तक हम इसको पकाएँगे और फिर हम इसमें एक कप चीनी डालेंगे। चीनी डालने के बाद इसको एक दो मिनट तक पकाएँगे। फिर वन बाई फोर्थ कप मलाई डालेंगे और इसको पकाएँगे एक दो मिनट तक। फिर इसमें हमने आधा कप दूध डाला है। दूध डाल के हम इसको कढ़ाई छोड़ने तक पका लेंगे। जब ये कढ़ाई छोड़ने लगे तो हमने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे उसको डाल देंगे और एक चम्मच इलायची पाउडर डाल के और इसको हम ठंडा कर लेंगे, मिक्स करके ठंडा कर लेंगे और फिर सर्कल शेप में बना लेंगे। लीजिए तैयार है हमारे सूजी के लड्डू। अब हम बनाएँगे बेसन के लड्डू। इसके लिए हमने दो बड़े चम्मच घी लिया है और डेढ़ कप बेसन। बेसन को इसमें डाल देंगे। लो फ्लेम पे इसको ऐसे पकाएँगे, चलाते हुए हमें इसे लो फ्लेम पे पकाना है और फिर दो तीन मिनट के बाद एक चम्मच और इसमें घी डालेंगे। फ्रेंड्स, इसमें हमने पाँच चम्मच के करीब में घी लिया था। इसको दो तीन मिनट के अंतराल में बीच बीच में हमने इसमें घी एक एक चम्मच करके डाला है और इसको हम पका लेंगे। इसमें से जब खुशबू आने लगे तो हम अपना गैस ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे।
ये पंद्रह से बीस मिनट में ये ठंडा हो जाएगा और जब अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए तो फिर एक कप शुगर पाउडर और एक चम्मच इलायची पाउडर डाल के हाथों से ऐसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी हमने डाल दिया है। ड्राई फ्रूट्स ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसको स्किप कर सकते हैं। और फिर इसको सर्कल शेप में हमने इसे बना लिया है। लड्डू के शेप में आप देख सकते हैं, काफ़ी टेस्टी तैयार हुआ है, बहुत बढ़िया तैयार हुआ है बेसन का लड्डू हमारा। अब हम आटे का लड्डू बनाएँगे। इसके लिए हमने दो बड़े चम्मच घी डाले हैं पैन में। जब घी गर्म हो जाए तो एक कप आटा डाल के और इसको हम ऐसे भूनेंगे, ऐसे लो फ्लेम पे इसे पकाएँगे। और फिर दो तीन मिनट के बाद एक चम्मच और इसमें हम घी डालेंगे। इसमें फ्रेंड्स हमने छः सात चम्मच के करीब में घी लिया था हमने और सबको दो तीन मिनट के अंतराल पे हमने सब सारे घी का इस्तेमाल कर लिया है। छः चम्मच के करीब में घी थे हमारे और इसको हमने डाल के इसको लो फ्लेम पे इसे हमें फ्राई करना है, इसको हमें पकाना है। फ्रेंड्स इसमें हमने लिया है छः सात चम्मच के करीब में हमने घी का इस्तेमाल किया है। और घी को हम दो तीन मिनट के अंतराल पे एक एक चम्मच करके हम इसमें घी डालेंगे और घी डाल के इसको हम पकाएँगे। इसको हम कढ़ाई छोड़ने तक हमें इसे पकाना है। जब ये कढ़ाई छोड़ने लगे और इसमें से खुशबू आने लगे तो फिर गैस ऑफ़ कर देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। और ठंडा करके एक कप शुगर पाउडर और एक चम्मच इलायची पाउडर डाल के और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल के इसको अच्छी तरीके से हाथों से ऐसे मिक्स करेंगे। और मिक्स करके फिर इसको हम सर्कल शेप में, लड्डू के शेप में इसको बना लेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं। हम इसे लड्डू हमने इसे लड्डू का शेप दे दिया है। इस तरीके से देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आटे का लड्डू काफ़ी टेस्टी तैयार हुआ है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स।